आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Mammals can eliminate hypotonic urine and hypertonic urine according to the body needs. Explain. यहाँ पे पूछा गया है कि मैमल्स जो है वो बॉडी के बाहर दोनों hypotonic यूरिन और hypertonic यूरिन अकॉर्डिंगली रिलीज कर पाते हैं, कैसे करके। तो पहले बात करते हैं hypotonic यूरिन का मतलब और hypertonic यूरिन का मतलब। तो hypotonic जो यूरिन होते हैं इसमें वाटर का क्वांटिटी और जो सॉल्ट का क्वांटिटी होता है ये बहुत ज़्यादा हाई होता है। लेकिन वहीं पे अगर hypertonic का बात करें तो ये ऐसे यूरिन होते हैं जहाँ पे वाटर जो है और सॉल्ट रिलीज जो है वो बहुत ही ज़्यादा लो होता है, जिसके वजह से जो कंसंट्रेशन होता है वो हाईली कंसंट्रेटेड यूरिन जो है वो रिलीज होते हैं। लेकिन यहाँ पे जो यूरिन रिलीज होते हैं वो कंसंट्रेटेड नहीं होते हैं, इंस्टेड डाइल्यूट यूरिन जो है वो रिलीज होते हैं। तो ये हो गए basic डिफरेंस। अब ये बॉडी में कैसे तैयार होता है या फिर कैसे हैंडल होता है, तो पहले बात करते हैं मैमल्स का। तो मैमल्स में क्या होता है कि मैमल में दो चीज इसको ट्रिगर करता है। एक है मैमल में जो हॉर्मोन्स पाए जाते हैं और दूसरा कि मैमल में जो काउंटर करंट मैकेनिज्म होता है। और इन दोनों मैकेनिज्म के वजह से ही जो मैमल के यूरिन रहते हैं वो कभी hypertonic और कभी hypotonic में कन्वर्ट होते हैं। तो काउंटर करंट मैकेनिज्म जो है ये हेनलीज लूप या फिर लूप ऑफ हेनली जो है वो ट्रिगर करता है। साथ में जो वासा रेक्टा होता है वो भी इनमें ट्रिगर करता है, जिसके वजह से कितना ज़्यादा रीअब्जॉर्ब करना है और कितना ज़्यादा वाटर एक्सक्रीट करना है वो ये दोनों ट्रिगर करते हैं। अब बात करते हैं हॉर्मोन्स का। तो जो मेन हार्मोन कंट्रोल करता है उसमें से पहला हार्मोन है एडीएच, जिसको एंटी डायूरेटिक हार्मोन के नाम से जाने जाते हैं। और इनका मेन काम रहता है कि जब बॉडी में बहुत ज़्यादा लॉस होता है वाटर का तो ये बेसिकली रीअब्जॉर्ब करते हैं जो वाटर क्वांटिटी रहते हैं, ताकि conservation of the water in the body हो सके और जो यूरिन है वो hypertonic हो सके, उसमें बहुत ही लेस अमाउंट ऑफ वाटर जो है वो ट्रिगर हो। लेकिन जब बॉडी से बहुत ही ज़्यादा या फिर बहुत ही कम फ्लूइड रिलीज होता है तो उस टाइम पे क्या होता है, एल्डोस्टेरॉन जो है वो एक्ट करता है। और एल्डोस्टेरॉन क्या है, तो एल्डोस्टेरॉन एक ऐसा हार्मोन है जो कि ट्रिगर करता है excess amount of absorption of किनका, तो ये अमाउंट जो रीएब्जॉर्प्शन का होता है।
किस चीज का रीअब्जॉर्प्शन? तो सोडियम का, वो ये इंक्रीज करते हैं और साथ में ये रिलीज करते हैं जो पोटेशियम के आयंस होते हैं, जिसके वजह से बॉडी में अगर सॉल्ट का बैलेंस कम हो जाता है तो ये झट से सॉल्ट का बैलेंस इंक्रीज करा देते हैं और जो यूरिन होता है उसमें से वाटर को जल्दी जल्दी रिलीज करने लगते हैं, जिसके वजह से यूरिन जो है वो हाइपोटोनिक कंडीशन में आ जाता है और उनमें से बहुत ही सॉल्ट और वाटर रिलीज होने लगता है। तो मैमल्स जो है वो बेसिकली इसी मैकेनिज्म से क्या करते हैं, कभी-कभी हाइपोटोनिक और कभी-कभी hypertonic यूरिन जो है वो अपने नेसेसिटी के अनुसार रिलीज करते रहते हैं।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।